तो दोस्तों चार बजे तो मेरा निकलने का प्लान था हवेवर मैंने सोचा कि चलो इतने दूर आये तो पैरसेलिंग करी लेते हैं तो अभी हम पैरसेलिंग करेंगे एक्सपीरियंस बर्दाद है हाला कि अभी नर्वस है थोड़ा डल लग रहा है ऊपर ले जाएंगे बट होफिली मज़ा आएगा बने रही है और पैरसेलिंग का एक्सपीरियंस आप भी मेरे साथ लीजिए दोस्तों यह है ओकनेगन पैरसेल कलोना ब्रिटिश को लगया तो इधर से हम करवा रहे है अपनी इधर से मैंने कर दी है बुकिंग पेमेंट भी डन है और यह सामने जो डॉक है डॉक से हमें साइड में बोट से ले जाएंगे ओकनेगन लेग के पैरसेलिंग काई एक करेंगे ताकि वह स्टेबल रखेंगे हुआ में और वुलोग भी चेक कर दे जा रहे हैं इस इधर और पैरसेलिंग और वह सही है एक बच चेक करेंगे कि बहुत ज्यादा हावाय मीचे इतने हावाय तो उपर बहुत ज्यादा होगी तो वह सेफटी अपना देखते है अप जार ने दोस्ता है जादा पंगे जाल पढ़िया एग दोस्तां की बोट चल पढ़िया है और नवी तो शुता है आप नजारा देखेंगे है पना स्रुमारा है झाल झाल दुण साथ व्ही न सुओ तो दोस्तो पारसीलिंग हो चुगे है दन और गाइस क्या मज़ा आया क्या बताओ I don't have words to express मतलब जैसे आप ऐसे उपर जाते हो ऐसे लगता है कि हम पंची है उठ रहे है हम पता नहीं क्या है इतना लाइट लगता है और मुझे लगा था कि बहुत डर लएगा उपर जाके क्योंकि हाइट का मुझे सोड़ा फियर है लेकिन वह इतना अराम से जाता है पारशुट की डर मतलब 0% डर लगा मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लगा और उसके उपर जो हमारे स्टैप्स होते अगर अगर आप दी कलोना आते हो तो जरूर पारसेलिंग करना ना भूलना वो बस एक बोर्ट को अटाच होती है पारशुट और आपको ऐसे 300 फीट तक उपर ले जाते है तो इसी मोड पर हम करते है अपनी ट्रिप और अपना वीडियो एंड दो दिन कलोना में बहुत सुटी से सिटी है लेकिन बहुत सुंदर बनाएं के यह लोग भी बहुत प्यारे हैं बहुत स्वीट है यहां के सर्वीज भी हर जेके जहां पर हम गये हमें सर्वीज बहुत अच्छे मिली ऐस कंपेर टू आर्स वेंकूर सिटी मुझे पता है कि आप लाइक और सब्सक्रा अब से लेता हुग गदा अंतिल नेक्स ताहु गदा अंतिल नेक्स ताहु गदाँ तेकर पीस